नमस्कार दोस्तों, Types of Pump के बारे में बात कर रहे हैं इस लेक्चर सीरीज़ में। ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखा है और उसमें काफ़ी सारे कंसेप्ट्स के बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर ही रखे हैं। उसी कंसेप्ट को हम लोग आगे बढ़ाएंगे इस वीडियो में। पिछले वीडियो में मैंने बात किया था कि positive displacement pump जो होता है ना, वो कांस्टेंट फ्लो देता है। इवन आप अगर डिस्चार्ज प्रेशर आप कम कर दो, डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर कम करो या ज़्यादा करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कांस्टेंट फ्लो देता है। और इसलिए उसको हम लोग मीटरिंग पंप भी बोलते हैं। ये फ्लो कंट्रोल में, में जहाँ एकदम कंट्रोल अमाउंट ऑफ फ्लो चाहिए हमेशा, चाहे प्रेशर कम ज़्यादा हो तो, तो भी फ्लो तो सेम रहना चाहिए, वहाँ पे positive displacement pump की, का यूज भी होता है। तो ये यूज और एप्लीकेशन के बारे में और भी डिटेल में हम लोग बात करेंगे, बट उसके पहले एक और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट के बारे में बात कर लो। प्राइमिंग के बारे में हमने बात किया था कि Centrifugal Pump में प्राइमिंग का ज़रूरत होता है, इसलिए ज़रूरत होता है कि अगर उसमें एयर हो जाएगा तो वो Centrifugal Pump इतना प्रेशर डेवलप ही नहीं कर पाएगा कि एयर वो बाहर डिस्चार्ज लाइन में जा पाए। तो अगर जब वो बाहर नहीं जा पाएगा तो पंप के सक्शन आई के पास कैविटी यानी वैक्यूम क्रिएट नहीं होगा, तो वो फर्दर सक नहीं कर पाएगा, फ्लो नहीं मिलेगा। Positive displacement pump में मैंने बताया था कि कोई भी पंप positive displacement pump होता है तो उसमें क्या है कि आप डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर कम करो या ज़्यादा करो, या अंदर का जो गैस है या लिक्विड जो भी है वो जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होगा तो इतना ज़्यादा वो कंप्रेस कर देगा, एक तरह एक मतलब कॉन्ट्रैक्ट होकर के इतना ज़्यादा कंप्रेस कर देगा कि वो एयर का प्रेशर बढ़ा ही देगा और बढ़ा करके वो बाहर निकाल ही देगा। जब बाहर निकाल देगा तो ऑब्वियसली अंदर जब ये जब एक्सपैंड होगा तो फिर वापस सक्शन कर ही लेगा, ठीक है। मतलब ये सक्शन अंदर का प्रेशर कम होकर के सक्शन को पुल कर लेगा। तो एक तरह से जब ये एक्सपैंड होता है ना तो एक अच्छा खासा वैक्यूम क्रिएट कर सकता है, इवन अगर एयर हो तो भी। इसलिए positive displacement pump में प्राइमिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। पिछले वीडियो में जब हम बात कर रहे थे कि positive displacement pump constant flow के लिए डिज़ाइन होता है, तो एक तरह से ये बड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा था कि यार फिर तो positive displacement pump, पंप में हम फ्लो, फ्लो वेरी कर ही नहीं सकते, तो मतलब क्या है कि एकदम फिक्स अमाउंट का ही फ्लो मिलेगा तो उसका क्या मतलब है। तो इसलिए रियल एप्लीकेशन में ना positive displacement pump का भी फ्लो हम लोग चेंज कर पाते हैं। और उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है कि जो मैंने बात किया था कि उसका जो फ्लो है मोस्टली डिपेंड करेगा दो चीज़ पे, स्ट्रोक लेंथ पे, स्ट्रोक सॉरी स्ट्रोक वॉल्यूम पे और नंबर ऑफ स्ट्रोक्स पे। तो obviously number of stroke change कर सकते हो, अगर आप आरपीएम चेंज कर सकते हो, अगर टरबाइन ड्रिवन पंप है तो उसका आरपीएम चेंज करके हम फ्लो बढ़ा सकते हैं। या स्ट्रोक वॉल्यूम जो है ना उसको भी चेंज करने के लिए बेसिकली क्या करते हैं कि स्ट्रोक लेंथ चेंज कर करके लेंथ इंटू एरिया इस वॉल्यूम को लिख सकते हैं, इंटू नंबर ऑफ स्ट्रोक्स।
ये लिख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है, जैसे मान लो ये पिस्टन है, अब ये पिस्टन का जो मूवमेंट है, पहले एक केस में मान लो सिर्फ यहाँ से यहाँ तक ही मूव कर रहा था, ठीक है, दूसरे केस में हमने इसका मूवमेंट को ज़्यादा लेंथ बढ़ा दिया, एरिया तो सिलेंडर का सेम ही है बट लेंथ बढ़ा देने से स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो फ्लो बढ़ सकता है। इसलिए आप देखना कि जितने भी डोजिंग पंप्स होते हैं ना, उसमें स्ट्रोक एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन रहता है, तो उस तरह से हम लोग फ्लो चेंज कर सकते हैं। एक दूसरा दूसरा ये कर सकते हैं कि जो भी पंप है, जैसे positive displacement pump है, मान लीजिए यहाँ पे पंप है positive displacement pump, अब ये पंप का क्या है कि उसके बाद अगर मान लो यहाँ पे डिस्चार्ज है, ठीक है, डिस्चार्ज लाइन में अगर आपको फ्लो कम चाहिए तो पंप तो सेम ही का सेम ही फ्लो देना है, तो अगर आपके पास फ्लो कम चाहिए, इधर आपको फ्लो कम करना चाहिए, तो एक आप ये कर सकते हो कि वहाँ से एक सर्कुलेशन वाल्व लगा दो और सर्कुलेशन वाल्व खोल करके यहाँ का इधर वापस सक्शन में डाल दो, तो ठीक है, पंप के थ्रू तो फ्लो सेम ही रहा, लेकिन आप आउटलेट का फ्लो कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। तो दो तरीका से हम reciprocating माने Positive displacement pump से भी हम लोग फ्लो कम ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन अब इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है देखना, ये जो डिस्चार्ज से वापस सर्कुलेशन होकर के सक्शन लाइन में आता है ना, अगर वो positive displacement pump जहाँ पे भी है ना, तो देखना उस कंट्रोल वाल्व को लिखा होगा प्रेशर कंट्रोल वाल्व, ठीक है। और अगर Centrifugal Pump है, Centrifugal Pump का जो डिस्चार्ज से अगर सक्शन लाइन में वापस जो देता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं flow control valve, minimum flow control valve. Reason क्या है कि यहाँ पे पर्पस है जो मिनिमम, यहाँ पे सर्कुलेशन इसलिए कर रहे हैं कि पंप के थ्रू एक मिनिमम फ्लो का रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि पंप के थ्रू एक फ्लो से कम हो जाएगा ना तो फ्लूइड रिसर्कुलेशन होने लगता है और केसिंग के इम्पेलर के अंदर ही, और उस रिसर्कुलेशन के कारण से एनर्जी डिसिपेट होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है और हाई टेम्परेचर में सील के अंदर का जो लुब्रिकेशन है वो ख़राब हो जाता है, फ्लूइड वहाँ वेपोराइज हो जाता है और उसकी वजह से सील लीक कर सकता है। तो वो ना हो इसलिए एक मिनिमम फ्लो रिक्वायरमेंट होता है हर एक पंप का, उससे कम पे नहीं कर सकते। साथ में ऑब्वियसली वहाँ पे मिनिमम फ्लो पे पंप वाइब्रेट भी करने लगता है, उसका एक तरह से इफिशियंसी भी बहुत कम हो जाता है, तो इसलिए फ्लो का रिक्वायरमेंट। यहाँ पे क्या है कि अगर आप फ्लो आगे कम पीछे आगे कम ज़्यादा करोगे ना तो डिस्चार्ज का लाइन का प्रेशर कम ज़्यादा हो जाएगा, फ्लो तो वही का वही रहेगा। आप मान लो इस कंट्रोल वाल्व को आप ज़्यादा खोल दोगे तो यहाँ प्रेशर घट जाएगा, फ्लो वही बीस मीटर के बीस मीटर की। अगर कम कर दोगे तो भी फ्लो बीस मीटर का बीस मीटर की, बट प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, हो सकता है प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो इसलिए उस केसेस में आपको क्या है, जब इधर अगर आपको कम रिक्वायरमेंट है तो ये जब प्रेशर बढ़ता है, यहाँ पे प्रेशर कंट्रोल वाल दे दिए, ये वापस सर्कुलेट हो जाएगा। तो यहाँ जो सर्कुलेशन है वो प्रेशर कंट्रोल के लिए, यहाँ जो सर्कुलेशन है वो फ्लो कंट्रोल के लिए। एनीवे, अभी आ, हम लोग different types of positive displacement pump को और भी अच्छे तरह से समझ लेते हैं, और भी टाइप्स के बारे में समझ लेते हैं, और उसके बाद हम लोग आ, ये इसके बाद हम लोग अच्छे से Positive displacement और इसका एप्लीकेशंस के बारे में भी बेसिकली हम लोग बात करेंगे, ठीक है।
ये हो गया, मतलब ठीक है, आपने एनआरबी के बारे में समझ ही लिया है। आ, तो यहाँ पे एक एनआरबी है और यहाँ पे ये जो जो जिसके बारे में हम लोगों ने पंप के बारे में बात किया था, ये पिस्टन है। अब क्या अगर मान लो सिलेंडर में पिस्टन ना हो, उसकी जगह पे प्लंजर हो। प्लंजर मतलब क्या कि एक पूरा ऐसा ऐसा रॉड जो पूरा का पूरा वॉल्यूम को वॉल्यूम को पूरा जो एरिया है ना, पूरा एरिया को ऑलमोस्ट कवर किया हो, एकदम क्लोज क्लियरेंस है, और ये आगे पीछे में तो एक प्लंजर है। तो इस टाइप के पंप को प्लंजर पंप बोलते हैं, ठीक है। तो reciprocating pump पिस्टन पंप हो सकता है, प्लंजर पंप भी हो सकता है, Diaphragm Pump भी होता है। Diaphragm Pump में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि एक डायफ्राम होता है, डायफ्राम मतलब आप समझ रहे हो ना, एक जिसका आगे मतलब उस फ्लेक्सिबल टाइप का, रबर टाइप का समझो कि वो उसमें क्या है ना कि अगर मान लो ये फ्लूइड है, ठीक है, इसमें एक इनलेट हो रहा है और आउटलेट हो रहा है, समझना। तो ऑब्वियसली इस इसको मैं ऐसे बनाता हूँ, ये डायफ्राम है, यहाँ पे इनलेट वाल्व है, यहाँ पे आउटलेट वाल्व है, और ये कनेक्टेड आगे रॉड से। तो ऑब्वियसली जब ये डायफ्राम जब कॉन्ट्रैक्ट होगा ना तो इधर का वॉल्यूम बढ़ेगा, तो क्या होगा कि ये डिस्चार्ज हो जाएगा, आउटलेट हो जाएगा। और जब डायफ्राम पीछे जाएगा तो यहाँ का एक्सपेंड होगा, तो यहाँ का सॉरी प्रेशर घटेगा, तो प्रेशर घटने से सक्शन हो जाएगा। प्रिंसिपल सेम है, यहाँ पे किस किसका reciprocating मोशन होता है उससे डिफरेंट टाइप्स क्रिएट हुए हैं। यानी पिस्टन में पिस्टन का reciprocating मोशन हो रहा है, प्लंजर में प्लंजर का reciprocating मोशन हो रहा है, और डायफ्राम टाइप में डायफ्राम का reciprocating मोशन हो रहा है। अब Diaphragm टाइप में एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात हो जा रहा है, एक बढ़िया बात क्या हो रहा है कि डायफ्राम में ना जो फ्लूइड है, जो फ्लूइड इन और आउट हो रहा है ना, उसका डायरेक्ट कांटेक्ट जो है इससे हो ही नहीं रहा है। जो पिस्टन, प्लंजर और मशीनरी से डायरेक्ट कांटेक्ट हो ही नहीं रहा है। एक मिनट, इसको अच्छे से इसका एक डायग्राम बनाते हैं, रुकिए। तो ये जो Diaphragm Pump है ना, इसमें Diaphragm Pump में देखो, Diaphragm Pump में जनरली क्या होता है ना कि ये जो डायफ्राम है, ये आपका डायफ्राम है। अब ये जो डायफ्राम है ना, डायफ्राम का मूवमेंट जो है ना वो reciprocating मोशन होता है, डायफ्राम आगे पीछे जाता है। अब ये डायफ्राम जैसे पीछे जाएगा तो ये वॉल्यूम एक्सपेंड होगा, तो यहाँ मान लीजिए सक्शन है तो सक्शन हो जाएगा, और जैसे फिर ये आगे होगा वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो इधर वापस इसमें चला जाएगा। तो अब ये जो डायफ्राम है ना, अब इस डायफ्राम का भी मूवमेंट जो है ना, डायफ्राम का reciprocating मोशन किसी न किसी तरीके से तो होगा ना, वो ऑटोमेटिकली आगे पीछे तो नहीं मूव करेगा। तो अगर डायफ्राम का reciprocating मोशन कई तरीके से हो सकता है। यह हो सकता है कि एक कनेक्टिंग रॉड है और वो अल्टीमेटली जो है आपका मोटर से एक लिंकेज से थ्रू उसका reciprocating मोशन कर दिया, तो ये डायफ्राम आगे पीछे मूव कर रहा है। या डायफ्राम को आगे पीछे मूव कराने के लिए reciprocating मोशन करने के लिए एयर ऑपरेशन से भी होता है। इसका एक यूट्यूब पर बहुत अच्छा वीडियो भी पड़ा हुआ है।
या फिर इस डायफ्राम को एक प्लंजर से कनेक्ट कर दिया। अब ये प्लंजर जो है ना आगे पीछे मूव कर रहा है, और उस जब आगे पीछे मूव कर रहा है तो डायफ्राम भी आगे पीछे मूव कर रहा है। तो ऐसे पंप को आप क्या बोलोगे, प्लंजर पंप बोलोगे या Diaphragm Pump बोलोगे? Refinery में जो यूज होता है ना डोजिंग के लिए, वो मोस्टली यही पंप होता है, जिसमें एक प्लंजर रहता है और डायफ्राम रहता है। इसको Diaphragm Pump ही बोलते हैं, बट ऐसे प्लंजर भी रहता है, उसको प्लंजर पंप भी बोल सकते हैं कायदे से तो, लेकिन Diaphragm Pump लिखा रहता है। तो एनीवे, अब ये Diaphragm Pump का खासियत क्या है? पिस्टन, प्लंजर, डायफ्राम सभी एक ही तरह से काम करेंगे, सभी में पल्सेशन हो सकता है, फ्लो, फ्लो पल्सेशन हो सकता है, प्रेशर पल्सेशन हो सकता है, और सभी में एक तरह से reciprocating मोशन में ही से ही प्रेशर डेवलप हो रहा है। लेकिन Diaphragm Pump का खासियत यह है कि Diaphragm Pump में ना क्या है कि एक तरह से आप समझो कि ये लाइन जो है एक तरह से लाइन ही है डायरेक्टली, इसमें कोई भी पंप के, के जो पार्ट है उससे कोई कनेक्शन ही नहीं है। मान लो कि ये जो प्लंजर है, इसका केसिंग है, इस तरह से, तो इसमें लीक होने का चांस बहुत कम है। ये लीक प्रूफ है एक तरह से। एक तरह से जो भी अगर लीक कभी कहीं हो भी गया तो चेक वाल्स या जिधर से हुआ, बट एक तरह से डायफ्राम जब तक नहीं फटता है तब तक लीक नहीं होगा। तो इसलिए ये जो Diaphragm Pump है ना, ये कोरोसिव टाइप ऑफ फ्लूइड के लिए यूज होता है। क्रोसिव, टॉक्सिक या ऐसा फ्लूइड जो एब्रेसिव सॉलिड जिसमें हो उसको भी वहाँ पे भी यूज हो सकता है। एब्रेसिव सॉलिड मतलब ऐसे सॉलिड जो कि अगर डायरेक्टली मान लो कि जो पंपिंग इक्विपमेंट के कांटेक्ट में आएगा तो उसको काट देगा, तो वहाँ पे भी ये यूज हो सकता है। मोस्टली जो रिफाइनरीज में डोजिंग पंप्स होते हैं, वो जो केमिकल्स डोज करते हैं वो टॉक्सिक होते हैं। उसके देखिए सबका एक मटेरियल सेफ्टी डेटा शीट भी होता है, हैंडलिंग करना रहता है, उससे सेफ्टली हैंडलिंग करना चाहिए, अमोनिया या फिर टीएसपी जो भी डोजिंग होता है। तो इसलिए ऐसे में एक Diaphragm Pump के थ्रू ही इसका डोजिंग होता है, ठीक है। और इसका इसमें क्या, इसको इसलिए इसको मीटरिंग पंप भी बोलते हैं। मैं पहले ऑलरेडी बताया था सारे reciprocating pump को मीटरिंग पंप भी बोलते हैं। तो जो Refinery में यूज होता है वो मोस्टली Diaphragm Pump होता है, उसमें एक्चुअली प्लंजर भी होता है, प्लंजर के थ्रू डायफ्राम का मूवमेंट होता है। तो ये कोरोसिव के लिए, टॉक्सिक के लिए, एब्रेसिव के लिए। इसका फ्लो कैसे चेंज करते हैं? फ्लो हम लोग स्ट्रोक लेंथ चेंज कर देते हैं तो उससे फ्लो चेंज हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा इसके डिस्चार्ज लाइन में पीएसबी होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अब positive displacement pump और Centrifugal Pump के डिफरेंसेस के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, तो एक ऑपरेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Positive displacement pump जब भी हम लोग स्टार्ट करते हैं ना, तो उसका डिस्चार्ज लाइन माने डिस्चार्ज वाल पूरा खोल करके हम लोग स्टार्ट करते हैं। कारण क्या है, पिछले वीडियो में जैसे मैंने बात किया था पावर के बारे में, हमने बात किया था कि पावर जो है रो क्यू जी एच, ठीक है, और ये Positive displacement pump में जो है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हेड हो जाएगा, यानी प्रेशर, प्रेशर जितना ज़्यादा पावर रिक्वायरमेंट ज़्यादा। तो स्टार्टिंग में मोटर में एक इनर्शिया रहता है, तो इसलिए जब Centrifugal Pump को जब चालू करते हैं ना, तो Centrifugal Pump में जो पावर रिक्वायरमेंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्लो रहता है। तो इनिशियली जब हम लोग चालू करते हैं तो डिस्चार्ज वाल ऑलमोस्ट क्लोज करके चालू करते हैं, क्योंकि इनर्शिया के कारण भी मोटर पे लोड पड़ेगा और आप फ्लो भी बढ़ा दोगे तो मोटर मोटर पे ज़्यादा लोड होकर के ट्रिप ना हो जाए, इसलिए डिस्चार्ज वाल बंद करके फिर चालू करते हैं। चालू होने के बाद एक बार जब उसका करंट स्टेडी हो जाता है तो फिर उसके बाद हम लोग डिस्चार्ज वाल खोल सकते हैं।
Positive displacement pump में तो डिस्चार्ज वाल्व बंद कर दोगे तो प्रेशर बहुत सूट कर जाएगा, इसलिए वहाँ पे प्रेशर सूट करेगा तो पावर रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा हो सकता है, पंप भी ट्रिप कर सकता है, नहीं तो वर्स्ट केस में पीएसबी पॉपअप हो सकता है। इसलिए positive displacement pump में ऑलवेज डिस्चार्ज वाल्व आपको खोल के चलाना पड़ता है, ठीक है। एनीवे, ये सारे अभी reciprocating pump के बारे में बात की है, जहाँ पे पल्सेशन के बारे में भी बात की है। अब जो दूसरा type of positive displacement pump है जिसको Rotary Pump भी बोलते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। Rotary Pump में जो है ना एक्चुअली रो, मतलब रोटेशन होता रहता है। एक तो शाफ्ट है, शाफ्ट पे आपका different type of rotary pump होते हैं, जैसे Gear, जैसे ये देखो ये Gear Pump है, ये पेरिस्टाल्टिक पंप है, ये Screw Pump है, ये Lobe Pump है, इसके अलावा वेन पंप होता है। तो ये सारे में क्या है ना Rotary मोशन से इसमें पंपिंग एक्शन होता है। अब ध्यान देना Centrifugal Pump में भी Rotary मोशन से हो रहा है और ये positive displacement pump में भी Rotary मोशन से हो रहा है, लेकिन देखो Working principle कितना डिफरेंस है, इसलिए positive displacement है। यहाँ पे फ्लूइड जो है एक तरह से सक कर रहा है, एक वॉल्यूम में इंट्रैप कर रहा है और उसको पॉजिटिवली डिस्प्लेस कर दे रहा है, ठीक है, इसलिए इसको positive displacement pump भी बोलते हैं, चाहे reciprocating हो चाहे ये हो। इसमें कैसे काम करता है ये देखिए, हमने बात किया कि सारे positive displacement pump कैसे काम करते हैं। एक वॉल्यूम में फ्लूइड को लेगा और उस वॉल्यूम का बाउंड्री चेंज करके फ्लूइड को एक्सपैंड जब करेगा तो वहाँ प्रेशर घट के सक्शन होगा और जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो प्रेशर बढ़ के डिस्चार्ज होगा। सिंपल। सेम यहाँ पे भी आप देखो ये Gear Pump है, यहाँ पे दो Gear है और Gear जो है ना इस तरह से रहते हैं कि एक Gear शाफ्ट से कनेक्टेड रहता है और दूसरा जो है एक Gear का दूसरे Gear के दांत से अटैच होकर इस तरह से रहता है कि दूसरा उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करता है। तो मान लो कि ये जो Gear है ना इस डायरेक्शन में क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो दूसरा Gear कैसे घूमेगा, एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। अब इसका नतीजा क्या हुआ, ये अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट की वजह से क्या हुआ कि जब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो ना Gear अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, यहाँ पे ये ये Gear इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और ये Gear जो है इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो ये जब अपोजिट डायरेक्शन में जब मूवमेंट हो रहा है ना, इसी वजह से सक्शन लाइन पे एक तरह से एक्सपेंशन हो गया, एक्सपेंशन होने के कारण लो प्रेशर जोन क्रिएट हुआ और यहाँ पे फ्लूइड सक हो गया। फ्लूइड सक हुआ तो ये जो दांत है और इसके केसिंग के बीच वाला एरिया में जो है ना फ्लूइड यहाँ से घुसते घुसते गया, घुसते घुसते गया ये एरिया में, उसी तरह इधर का फ्लूइड इधर से, और यहाँ पे आप देखो ये तो इस डायरेक्शन मूव कर रहा है और ये इस डायरेक्शन मूव कर रहा है, तो एक तरह से दोनों लोग इस तरह से मूव कर रहे हैं कि यहाँ के एरिया, यहाँ का जो वॉल्यूम है एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो कॉन्ट्रैक्ट होने के कारण यहाँ पे जब जाएगा तो प्रेशर बढ़ जाएगा और डिस्चार्ज हो जाएगा। समझ रहे हैं, जब जब दो Gear अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो क्या हुआ, वहाँ पे एक्सपेंशन हो रहा है, एक्सपेंशन के कारण वहाँ पे सक्शन क्रिएट हो रहा है, वहाँ पे माने प्रेशर लो हो रहा है, वहाँ पे सक्शन हो जा रहा है। और जहाँ पे आउटलेट में दोनों Gear एक ही डायरेक्शन मूव कर रहे हैं तो एक तरह से कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, एक तरह से बाउंड्री कम हो रही है, तो इसके कारण से प्रेशर बढ़ जाए। मैंने पिछले वीडियो में भी बात किया था कि लिक्विड में अगर आप कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो प्रेशर बहुत बढ़ जाता है।
कई लोगों को बर्नौली लगाने की इतनी आदत हो जाती, इतनी आदत हो जाती कि उनको कहा जाए कि एरिया, मतलब सिंपली आप समझो कि वॉल्यूम की बात कर रहे हैं तो एरिया एक तरह से घटा दे रहे हो, अगर विड्थ सेम है तो, तो एरिया घटाने से प्रेशर जो है बढ़ जा रहा है। तो बोले कैसे भैया एरिया बढ़ाने से प्रेशर क्यों बढ़ेगा? वो बोलेंगे एरिया बढ़ाओगे, एरिया बढ़ाने से वेलोसिटी जो है आपका घट जाएगा, सॉरी सॉरी एरिया घटाने से प्रेशर बढ़ जाएगा। तो एरिया घटाओगे वो बोलेंगे वेलोसिटी बढ़ जाएगा, वेलोसिटी बढ़ जाएगा तो प्रेशर घट जाएगा, बर्नौली लगा देंगे खट से। वो बोलेंगे कैसे यहाँ प्रेशर बढ़ रहा है बताओ। तो एक्चुअली क्या है, यहाँ पे बर्नौली नहीं लग सकता, तो बर्नौली जो है स्ट्रीम लाइन में फ्लो में लगता है। स्ट्रीम लाइन फ्लो मतलब मान लो कि एक फ्लूइड का फ्लो हो रहा है और यहाँ पे आपका जो है एरिया बढ़े घटेगा, तो यहाँ पे आप बर्नौली लगा सकते हैं। एक ही फ्लूइड पे दो डिफरेंट पोजीशन पे एट ए सेम टाइम पे हम देखेंगे तो यहाँ पे एरिया कम है तो यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो ज़्यादा होगा, और यहाँ पे एरिया ज़्यादा है तो वेलोसिटी कम होगा, करस्पॉन्डिंगली प्रेशर में रिलेशन हो सकता है। यहाँ पे आप समझो कि इस फ्लूइड के लिए के हिसाब से हम दो डिफरेंट टाइम पे देख रहे हैं, यहाँ पे दो डिफरेंट पोजीशन पे सेम टाइम पे, यहाँ पे दो डिफरेंट टाइम पे ले रहे हैं, एक सेम स्ट्रीम लाइन के बारे में बात नहीं हो रही है। तो यहाँ पे जब वो था तो उसका जो है वॉल्यूम ज़्यादा था इसलिए वहाँ प्रेशर कम था, लेकिन उस, उस सेम फ्लूइड का वॉल्यूम कम हो गया तो वहाँ पे प्रेशर बढ़ जाएगा, क्योंकि मॉलिक्यूल्स काफ़ी पास पास में आ जाएंगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा। Gear Pump इस तरह से काम करता है। अब आप एक देखो, इसमें तो कंटिन्यूअसली सक्शन हो रहा है, कंटिन्यूअसली डिस्चार्ज हो रहा है, तो यहाँ पल्सेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा। तो Rotary Pump में पल्सेशन का प्रॉब्लम नहीं होता है, Positive displacement pump में ही पल्सेशन का प्रॉब्लम होता है। और खासियत देखते हैं, यहाँ पे देखिए दो जो टीथ्स है ना, कायदे से जो फ्लो, फ्लूइड का फ्लो है ना वो इस डायरेक्शन में से होना चाहिए, इधर से इधर होना चाहिए। लेकिन अगर मान लो कि ये दोनों टीथ के बीच में अगर क्लियरेंस हो गया, गैप हो गया, तो क्या होगा, यहाँ प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ प्रेशर कम है, फ्लूइड रिसर्कुलेट हो सकता है। फ्लूइड रिसर्कुलेट हो गया तो इफिशियंसी घट जाएगा। इसलिए ये जो Rotary Pumps होता है ना वो हाईली विस्कस फ्लूइड के लिए अच्छा होता है, मतलब जैसे Gear Pump ये सब ये क्यों अच्छा होता है कि जब विस्कोसिटी ज़्यादा होता है ना तो ये जो क्लियरेंस आता है ना उसमें आसानी से फ्लूइड पार नहीं कर पाता है, तो इसलिए इफिशियंसी बढ़ जाता है। इसलिए अगर आप इफिस, ये हेड वर्सेस क्यू का अगर ग्राफ देखोगे, मैंने पूरा पूरा स्ट्रेट बनाया था लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा ही होता है, तो आप देखो ऐसे हो जाता है। जैसे जैसे विस्कोसिटी बढ़ती है जो हेड डेवलपमेंट ज़्यादा हो जाता है, या फिर आप कहो कि इफिशियंसी बढ़ जाती है, वॉल्यूमेट्रिक इफिशियंसी बढ़ जाती है, ठीक है। तो विस्कोसिटी बढ़ने से एक चीज़ देखो कि Gear पंप्स में और चाहे और भी Positive displacement pump यानी Screw Pump में भी सेम ही होगा। Screw Pump कैसे काम करता है उसमें देखो, Screw Pump में भी दो स्क्रू रहते हैं, एक स्क्रू शाफ्ट से कनेक्टेड होता है, दूसरा उसके दांत से कनेक्ट होकर के एक मूव करता है, दूसरा अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। जहां अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा एक स्क्रू और दूसरा स्क्रू, तो जहां अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा वहां पे एरिया का सॉरी वॉल्यूम कम होगा, वहां प्रेशर घट जाएगा, सक्शन हो जाएगा। और जब मान लो कि ये स्क्रू है, ठीक है, ऐसे समझिए, कि ऐसे समझिए कि ये दो स्क्रू है, ठीक है। अब ये क्या है ना, ये ऐसे अपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहा है, तो अपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहा है तो यहाँ पे सक्शन है, ठीक है। तो ये ये उल्टा डायरेक्शन में घूम किया, वॉल्यूम कम हुआ, प्रेशर वॉल्यूम ज़्यादा हुआ, प्रेशर घटा तो सक्शन हो गया। और नीचे की तरफ क्या है, जैसे ही ये आएंगे नीचे की तरफ एक तरह से सेम डायरेक्शन मूव कर रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्शन होगा, प्रेशर बढ़ के डिस्चार्ज हो जाएगा, सक्शन डिस्चार्ज। अगर दो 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 स्क्रू ऐसे जुड़े हैं तो दो स्क्रू ऐसे जुड़े हैं तो क्या है, सक्शन हॉरिजॉन्टल होगा, डिस्चार्ज भी हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, काइंड ऑफ थिंग, ठीक है। Lobe Pump में क्या है, Lobe Pump में सिमिलर यहाँ पे दांत ना होकर के लोब होता है, बट मूवमेंट वही है सेम। पेरिस्टाल्टिक पंप में कैसे होता है, पेरिस्टाल्टिक पंप में एक ट्यूब होता है और वहाँ पे एक रोलर लगा होता है। रोलर के मूवमेंट से जैसे ये रोलर है ना, ये एक फ्लेक्सिबल ट्यूब्स है, तो जैसे यहाँ पे फ्लेक्सिबल यहाँ पे गया तो इसको दब देगा। अब इसको दाब दिया, ठीक है, तो दाब देने से क्या होगा कि यहाँ का फ्लूइड पे प्रेशर बढ़ेगा, ये आगे जाएगा। फिर ये रोलर इधर गया तो इस, इसको दाब दिया और ये थोड़ा एक्सपेंड हुआ, यहाँ एक्सपेंड हुआ तो फर्दर सक्शन हो गया। यहाँ पे फिर ये रोलर गया तो इसको दाब दिया तो ये फ्लूइड और आगे बढ़ा। इस तरह से जैसे जिधर जिधर रोलर मूव करते जाएगा फ्लूइड को आगे लेते जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट होते जाएगा, और जहाँ से वो हटते जाएगा वहाँ फ्लूइड थोड़ा एक्सपेंड होगा, वहाँ पे फर्दर सक्शन होते रहेगा। ऐसे पंप को पेरिस्टाल्टिक पंप भी बोलते हैं। अब इसमें खास बात क्या है कि जैसे मैंने बोला ना, Gear Pump में डायरेक्टली जो भी मशीन्स हैं, मशीन्स के पार्ट है उससे कांटेक्ट में ही नहीं है, एक तरह से पाइप से ही है, तो इसलिए वो क्या है कि लीक प्रूफ है। उसी तरह पेरिस्टाल्टिक पंप भी लीक प्रूफ है। आप समझ लो ना, सक्शन पाइप और डिस्चार्ज लाइन के बीच में कोई कनेक्शन ही नहीं है इसके मूविंग पार्ट से, वो डायरेक्टली थ्रू जा रहा है, इसलिए यहाँ पर बिल्कुल लीक प्रूफ है। इसलिए ना ये इसको बायोकेमिकल में यूज होता है मोस्टली मेडिकल्स में, यहाँ पे जहाँ पे एयर लीक की वजह से जो चीज़ें ख़राब हो जाएगी वैसी जगह पे ये यूज होता है। तो बिल्कुल यहाँ पे लीक नहीं होगा ना, एयर इसके अंदर नहीं जाएगा या ये डायरेक्टली एयर में नहीं आ सकता, ठीक है। Lobe Pump भी है ना, वो भी मोस्टली ये फूड इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होता है लोब Lobe Pump, इसका भी खासियत बात है। अब इसमें हम ये सभी Refinery में जो यूज होता है वो Gear Pump और Screw Pump, ये दोनों यूज होता है। अब हम विस्कोसिटी के बारे में बात कर रहे थे कि जब विस्कोसिटी ज़्यादा होगा तो इसका वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बढ़ेगा। सेम चीज़ Screw Pump में भी, क्योंकि बीच में ना ये लीकेज नहीं होगा, लीकेज नहीं होने के कारण से एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। Centrifugal Pump के केस में आप देखो, Centrifugal Pump में हमने बात किया था पंप परफॉर्मेंस कर्व के बारे में और मैथमेटिकली ये डिराइव किया था कि हेड वर्सेस क्यू ऐसे ग्राफ होता है, लेकिन हमने बताया था कि एक्चुअली में हेड वर्सेस क्यू जो ग्राफ होगा वो ऐसे होगा, बट रियलिटी में हम लोग को मिलता है ऐसे, क्योंकि फ्लो जैसे जैसे बढ़ता है ना तो फ्रिक्शनल लॉसेज ज़्यादा हो जाता है, इसलिए एक्चुअल हेड नहीं मिल पाता है। और लो वेलोसिटी में क्या होता है, सर्कुलेशन लॉस की वजह से एक्चुअल हेड नहीं मिल पाता है, तो इस तरह से फ्रिक्शनल लॉसेज होते हैं। आ, तो जैसे जैसे फ्लो बढ़ता है फ्रिक्शनल लॉस होता है। और हमने बात किया था, आपको पता है हाइगन इक्वेशन में डेल्टा पी इक्वल टू होता है thirty two mu L V average by D square.
यानी जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगा प्रेशर ड्रॉप बढ़ेगा, लॉसेज बढ़ेगा, और विस्कोसिटी बढ़ने से भी फ्रिक्शनल लॉसेज बढ़ता है। इसका मतलब अगर Centrifugal Pump में विस्कोसिटी बढ़ाओगे तो उसका फ्रिक्शनल लॉसेज बढ़ता जाता है, यानी Centrifugal Pump में हाईली विस्कोसिटी बढ़ने से उसकी इफिशियंसी घटती है, जबकि Positive displacement pump में विस्कोसिटी बढ़ने से उसकी इफिशियंसी बढ़ती है। ये इंपॉर्टेंट हो गया, इसलिए हाईली विस्कस फ्लूइड के लिए Positive displacement pump बढ़िया है। अब अगर आप बात करोगे तो मैं एक ग्राफ बनाऊं, विस्कोसिटी, विस्कोसिटी वर्सेज क्यू की, तो आप देखना Centrifugal Pump में विस्कोसिटी बढ़ने से उसका एफिशिएंसी घटेगा, उसके थ्रू फ्लो घटता चला जाएगा, क्योंकि काफ़ी जो भी सेंट्रीफ्यूगल एक्शन से जो एनर्जी प्रोवाइड किया जा रहा है उसका कुछ पार्ट तो फ्रिक्शनल लॉस में ही कन्वर्ट हो जा रहा है, जबकि थोड़ा सा बढ़ जाता है Positive displacement pump में, जो भी लीकेज हो रहा था ना वो वापस नहीं होगा, इस तो इसलिए बढ़ जाता है। सेम चीज़ Screw Pump में। लेकिन एक चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जो भी बात कर रहे हैं ना वो चीज़ एक सिमिलर फ्लो के लिए बात कर रहे हैं, मतलब सेम कैपेसिटी में Centrifugal Pump से अच्छा होगा Positive displacement pump. लेकिन अगर बहुत हाई कैपेसिटी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा फ्लो देना है, तो Positive displacement pump बहुत ज़्यादा फ्लो दे नहीं सकता है। क्यों नहीं दे सकता है? उसका वॉल्यूम तो फिक्स ही है। मान लो ये केसिंग और इसके बीच में जो दांत है उसके बीच में जो वॉल्यूम है उसी वॉल्यूम से तो इसको ट्रेवल करना है, जो टीथ है, तो उतना ही वॉल्यूम तो दे पाएगा। अब रोटेशन तुम बढ़ा लो, एक लिमिट से ज़्यादा तो रोटेशन नहीं बढ़ा पाओगे, साइज भी बढ़ा लो एक लिमिट से ज़्यादा नहीं, तो फ्लो तो बहुत ज़्यादा नहीं दे सकता है, ये समझ रहे हैं ना। तो positive displacement pump high head तो दे सकता है। हाई हेड कैसे देगा कि आप डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर बढ़ा दोगे तो भी ये जो भी लेके आया है उसको तो बाहर इसको देना ही है, कंप्रेस करके ही तो दे ही देगा, तो फ्लो तो सेम रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, तो प्रेशर बढ़ जाएगा, लेकिन फ्लो बहुत ज़्यादा आप बढ़ा नहीं सकते। इसीलिए कहा, ऐसे मैं बोल रहा हूँ हाईली विस्कस फ्लूइड के लिए Gear Pump और, अ, Screw Pump अच्छा है, बट अगर आपका विस्कोसिटी भी बहुत ज़्यादा है और आपको फ्लो भी बहुत चाहिए तो फिर आपको Centrifugal Pump में ही जाना पड़ेगा। हाँ, उसकी एफिशिएंसी थोड़ी कम रहेगी, उसका मोटर रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो सकता है, उसका डिजाइनिंग अलग हो सकता है, एक इम्पेलर की जगह दो इम्पेलर लगाने पड़े, ये हो सकता है, लेकिन उसके अलावा आपको पास उपाय नहीं है। फ्लो जहाँ कैपेसिटी आपका बहुत ज़्यादा चाहिए ना, अगर प्रेशर भी बहुत ज़्यादा चाहिए तो आपको Centrifugal Pump में ही जाना पड़ता है, क्योंकि वही ज़्यादा फ्लो दे पाएगा। हाँ, एक ही जगह आप चार इम्पेलर लगा लो, मल्टी स्टेज पंप करके डिस्चार्ज प्रेशर बढ़ा लो, लेकिन आपको Centrifugal Pump में ही जाना पड़ेगा। इसलिए जितने अलग-अलग टाइप के पंप बताए जा रहे हैं ना, वो कंपेरिजन मैं ये कर रहा हूँ बस क्वालिटेटिवली, एग्जैक्ट जो पंप का सिलेक्शन होगा ना वो डिपेंड करेगा और भी बहुत सारे पैरामीटर पे कि कैपेसिटी कितना है और कितना आपका कॉस्ट आ रहा है, किसमें कॉस्ट कम ज़्यादा। मल-, मल्टी स्टेज कर देने से कॉस्ट बहुत बढ़ जा रहा है तो उसकी जगह Positive displacement ही करो अगर फ्लो थोड़ा लोअर रेंज में है तो।
एनीवे, तो gear pump highly viscous fluid के लिए बढ़िया है, Screw Pump भी हाईली विस्कस फ्लूइड के लिए बढ़िया है। इसलिए हमारे Refinery में जैसे मैंने देखा जो फ्यूल ऑयल पंप होते हैं उसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है। वो एक तरह से बोलो कि आप लो सल्फर वी आर ही है, वैक्यूम रेसिड्यू ही है, तो उसके लिए Screw Pump यूज़ होता है। इसके अलावा जो हमारा जो एम ए बी और डब्ल्यू जी सी जैसे कंप्रेसर्स के जो ल्यूब ऑयल पंप होते हैं वो Screw Pump होते हैं। और छोटे छोटे जो पंप होते हैं वो Gear Pump होते हैं, जैसे कि आप उस प्लांट 54 में जो सील ऑयल पंप होते हैं हाइड्रोलिक सर्किट में, वो सारे Gear Pump होते हैं। वहाँ पे ल्यूब ऑयल, ल्यूब ऑयल का विस्कोसिटी अच्छा खासा होता है, ल्यूब ऑयल पंपिंग के लिए यूज होता है। लेकिन हाई, हाई सल्फर वी आर जो है, जैसे वीडू का जो बॉटम प्रोडक्ट होता है उसकी तो विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन वहाँ Centrifugal Pump यूज होता है क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी देना पड़ेगा। तो एनीवे, तो अब यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट बात कि हमने ये बात समझ लिया कि विस्कोस, हाईली विस्कस फ्लूइड के लिए Gear Pump, Screw Pump ये अच्छे हैं, ठीक है। वेन पंप भी अच्छा है, वेन पंप हमारे यूज मैं देखा नहीं इसलिए मैं डिस्कस नहीं करता हूँ, आप देख ही सकते हो ड्राइंग में। एक और चीज़, अब बात कर रहा हूँ स्लरी के बारे में। स्लरी किस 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 पंप के थ्रू ज़्यादा अच्छा होगा? स्लरी की अगर बात किया जाए तो देखो Gear Pump में एक प्रॉब्लम है, अगर स्लरी में सॉलिड पार्टिकल्स है ना, जैसे एफसीसी के बॉटम बॉटम प्रोडक्ट होता है उसमें कैटलिस्ट होते हैं, तो वो क्या होगा ना, ये टीथ के को जाके एब्रेजन्स करके टीथ को अगर खा गया तो फिर क्लियरेंस बढ़ के इफिशियंसी पूरी घट जाएगी, है ना। इसलिए Gear Pump और ये सब में स्लरी नहीं यूज कर सकते। स्लरी यूज कर सकते हैं अगर उसमें एब्रेसिव नेचर नहीं हो तो। Centrifugal Pump में स्लरी यूज कर सकते हैं, उसका इंपेलर जरूर खा सकते हैं, बट इंपेलर का मटेरियल स्ट्रेंथ चेंज कर दो, ठीक है, या फिर उसमें केसिंग में लाइनिंग लाइनिंग करके मटेरियल स्ट्रेंथ चेंज करके स्लरी को भी हैंडल करा देते हैं। जैसे एफसीसी के बॉटम प्रोडक्ट उसमें ये होता है, कैटलिस्ट होता है, स्लरी होता है, बट वो Centrifugal Pump से चलता है। Diaphragm Pump में स्लरी यूज कर सकते हैं क्योंकि वो डायरेक्टली किसी माने जो इस मोशन में जो reciprocating मोशन या Gear उसके कांटेक्ट में ही नहीं है, तो डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं है तो फिर उसके एब्रेसिव फ्लूइड ले सकते हैं एक तरह से। बस डायफ्राम ख़राब होगा तो डायफ्राम निकाल के चेंज करना बहुत ईजी है। तो ये बात हुआ। अब इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट बात, तो अगर आप मेंटेनेंस के बारे में बात करें कि Centrifugal Pump और ये सब का मेंटेनेंस करते हैं, देखो Centrifugal Pump में क्या है कि मोटर है उससे डायरेक्टली शाफ्ट कनेक्टेड है और शाफ्ट पे इंपेलर है, तो बहुत कम कंपोनेंट्स है, तो शाफ्ट जो है वो आसानी से शाफ्ट जैसे घूमता है, इंपेलर घूमता है और पंपिंग एक्शन होता है। Positive displacement pump में जैसे reciprocating मोशन है, तो reciprocating मोशन है तो क्या होगा, शाफ्ट तो Rotary मोशन कर रहा है और आपको प्लंजर या पिस्टन को reciprocating मोशन में ले जाना है तो आपको एक Gear चाहिए, तो Gear बॉक्स और भी ज़्यादा कंपोनेंट्स हो जाते हैं, ठीक है। इसका सीलिंग भी अलग तरह का होता है, लिक्विड सील होता है, अलग टाइप का सीलिंग होता है, सील ज़रूर होता है, पिस्टन डायफ्राम और पेरिस्टाल्टिक में लीक का चांस नहीं है, बट बाकी में तो लीक का चांस है ही। तो ये वहाँ पे तो उस केसेस में ज़्यादा कंपोनेंट्स होने के कारण उसमें मेंटेनेंस कॉस्ट भी थोड़ा ज़्यादा रहता है। हालांकि Centrifugal Pump में सील लीक बहुत होता है, मैंने तो बहुत देखा है, तो इस तरह से इसमें भी होता है, बट ऑन थ्योरेटिकल बेसिस पे कहा जाएगा तो positive displacement pump में थोड़ा मेंटेनेंस ज़्यादा होता है। तो तो क्विकली हम लोग Centrifugal Pump और positive displacement pump का जो डिफरेंसेस है उसको क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, Centrifugal Pump हाई कैपेसिटी के लिए यूज़ होता है क्योंकि वो डायरेक्टली डिस्चार्ज ज़्यादा दे देगा, फ्लो बढ़ा सकते हैं बहुत ज़्यादा, हेड जो है उसका उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, हाई हेड चाहिए तो मल्टी स्टेज पंप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Positive displacement pump का कैपेसिटी फिक्स रहता है और लो कैपेसिटी रहता है, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम तो नहीं क्रिएट कर सकते, हाँ हेड बहुत ज़्यादा क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। कैपेसिटी में ज़रूर चेंज कर सकते हैं, स्ट्रोक लेंथ चेंज करके या फिर उसका मिनिमम सर्कुलेशन करके, हालांकि उसमें मेन कैपेसिटी चेंज नहीं हुआ बट रिक्वायरमेंट के अनुसार हम लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें सिंपल कंस्ट्रक्शन है, एक बस इंपेलर है वही मूव करता है, यहाँ पे गियर बॉक्स चाहिए, पिस्टन प्लंजर अगर पंप है तो यहाँ पे दिक्कत है, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि हेड अगर डिस्चार्ज वाल गलती से अगर बंद हो गया तो यहाँ पे डिस्चार्ज लाइन जो है वो रप्चर हो सकता है, इसलिए यहाँ पे पीएसबी रिक्वायर्ड है। यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा सूट कर सकता है। इधर अगर डिस्चार्ज वाल थोड़ा देर के लिए बंद हो गया तो उतना कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि अगर आप पंप का डिस्चार्ज वाल बंद करके काफ़ी देर चलाओगे तो यहाँ भी एक मिनिमम फ्लो का रिक्वायरमेंट होता है, उससे कम होने से सील डैमेज हो सकता है, वाइब्रेशन हो सकता है, ठीक है। इसमें इसमें क्या है कि इफिशियंसी जो है ना, Centrifugal Pump का इफिशियंसी जनरली जो इसका बेस्ट इफिशियंसी पॉइंट है वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा होता है, बट हमने पहले भी बात किया था जहाँ पे कि Centrifugal Pump का इफिशियंसी जो है वह इस तरह से होता है। तो आप देखो कि यहाँ पे एक जो पॉइंट होता है ना कि वहाँ पे उसका भी इफिशियंसी बेस्ट इफिशियंसी होता है, और उससे कम फ्लो होने पे फ्लो रिसर्कुलेशन की वजह से आपका इफिशियंसी घट जाता है, उससे ज़्यादा होने पे फ्रिक्शनल लॉसेज जो है डेल्टा पी इक्वल टू मैंने जो बोला ना हाइगन पेजली इक्वेशन देख लो, तो उसकी वजह से इफिशियंसी घट जाती है। Positive displacement pump में ऐसा नहीं, positive displacement pump में जो है कि फ्लो तो कांस्टेंट है बट ऑब्वियसली प्रेशर कम ज़्यादा कम डिस्चार्ज लाइन में प्रेशर कम ज़्यादा होने से यहाँ पे फ्लो कम ज़्यादा हो रहा है, तो वहाँ पे अगर डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर कम ज़्यादा करोगे ना तो इफिशियंसी में बहुत फ़र्क नहीं होता है। हालांकि एक लिमिट से ज़्यादा प्रेशर बढ़ा दोगे तो लीक होकर थोड़ा इफिशियंसी घट सकता है, अदरवाइज जो है ना इफिशियंसी जो है ना प्रेशर के साथ अगर कर्व बनाया जाए यहाँ पे तो इफिशियंसी वर्सेज इफिशियंसी है और ये प्रेशर है, तो प्रेशर जैसे जैसे प्रेशर और इफिशियंसी ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है, जबकि पॉजिटिव Centrifugal Pump का ऐसे हो जाता है कि नॉर्मल रेंज में तो इफिशियंसी बहुत ज़्यादा है बट उसके आगे पीछे बहुत कम हो जाता है, ठीक है। तो एक लार्ज में इसमें मेंटेनेंस कॉस्ट कम है क्योंकि मूविंग पार्ट एक ही है, वो इम्पेलर है, जबकि यहाँ पे मेंटेनेंस कॉस्ट थोड़ा बढ़ जाता है। तो कहाँ लिखा हूँ, हाँ मोर मेंटेनेंस कॉस्ट, ठीक है।
इसमें वाइब्रेशन और पल्सेशन नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे पल्सेशन होता है Reciprocating में, Rotary में नहीं होता है, तो ठीक है। उस पल्सेशन को कम करने के लिए हालांकि सिंप्लेक्स, डुप्लेक्स या पर डैम्पनर यूज होता है। इसके अलावा इसमें जो डेंसिटी अगर बहुत ज़्यादा चेंज होने से डिस्चार्ज प्रेशर कम ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है हेड जो है वो तो फिक्स में करता है और फिर डेंसिटी से मल्टीप्लाई करने से वो डिस्चार्ज प्रेशर आता है। तो लेकिन यहाँ पे क्या है कि डेंसिटी से कुछ नहीं, इवन एयर भी होगा तो भी डिस्चार्ज कर देगा, तो लेस सेंसिटिव टू जो ये होता है। कांस्टेंट फ्लो पंप है ये, हालांकि फ्लो चेंज कर सकते हैं स्ट्रोक लेंथ चेंज करके। इसमें प्राइमिंग का ज़रूरत नहीं होता है क्योंकि एयर को भी ये डिस्चार्ज कर सकता है, जबकि यहाँ पे प्राइमिंग का ज़रूरत होता है। इस प्राइमिंग को ज़रूरत को भी बंद करने के लिए हम लोग नॉन रिटर्न वाल्व सक्शन में लग जाता है, तो एक तरह से सेल्फ प्राइमिंग वाला पंप भी हो जाता है। यहाँ पे यहाँ पे पावर कंजम्पशन डायरेक्टली फ्लो के प्रोपोर्शनल है, फ्लो जितना बढ़ेगा पावर कंजम्पशन बढ़ेगा। यहाँ पे पावर कंजम्पशन डायरेक्टली हेड के प्रोपोर्शनल है, हेड जितना बढ़ेगा तो पावर कंजम्पशन उतना बढ़ेगा, ठीक है। जनरली विस्कोसिटी बढ़ने से यहाँ पे इफिशियंसी घटती है फ्रिक्शनल लॉस की वजह से, यहाँ विस्कोसिटी बढ़ने से इफिशियंसी बढ़ती है। जनरली Rotary Pump में स्लरी नहीं यूज कर सकते, जबकि Centrifugal Pump में स्लरी यूज कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। काफ़ी डिफरेंट टाइप्स के पंप्स के बारे में हम लोगों ने बात की, ऑलमोस्ट सभी टाइप के पंप में यूज जो होता है वो देखिए, मोस्टली जो भी हाई वॉल्यूम के लिए है Centrifugal Pump है। Dosing pump mostly diaphragm plus plunger plunger होता है, ठीक है। जो भी विस्कस फ्लूइड है जैसे आईएफओ पंप है, वी आर जो लो फ्लो के लिए चाहिए वो वहाँ पे Screw Pump यूज होता है। और जो भी लुब्रिकेटिंग ऑयल वाला जो पंप होता है हाइड्रोलिक सर्किट के लिए, जैसे आ, ये Gear Pump होता है, जैसे कि हमारा आ, सील के लिए जो में जो लिक्विड जाता है उसके लिए सील ऑयल पंप है, या फिर स्लाइड वाल्व के लिए जो हाइड्रोलिक सर्किट है वहाँ पे सब Gear Pump यूज होता है। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।